नमस्कार दोस्तों, मैं भाविनी मिश्रा अपने चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ कि वट पूर्णिमा का जो व्रत है वह कब रखा जाएगा, तेरह जून को रखा जाएगा या चौदह जून को रखा जाएगा, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, किस शुभ मुहूर्त में हमें पूजा करनी चाहिए। तो इस वर्ष 2022 में पूर्णिमा तिथि 13 जून सोमवार को दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट से शुरू होकर चौदह जून मंगलवार को सुबह नौ बजकर चालीस मिनट तक रहेगी। मतलब तेरह जून को दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट पर पूर्णिमा शुरू हो जाएगी, लेकिन उदया तिथि के हिसाब से चौदह जून को ही यह व्रत रखा जाएगा। चौदह जून को होने के कारण वट पूर्णिमा का व्रत चौदह जून को ही रखा जाएगा। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। चौदह जून को मंगलवार के दिन सुबह नौ बजकर चालीस मिनट से पंद्रह जून को बुधवार के दिन प्रातः पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट के बीच में शुभ योग माना गया है। तो आप सुबह सुबह अगर आपको पूजा करनी है तो नौ बज के चालीस मिनट से लेके आप बारह बजे के बीच में आप पूजा कर सकते हैं। वैसे पूरा दिन नौ बज के चालीस मिनट के बाद शुभ मुहूर्त है। Vatpurnima का जब पूजा का शुभ मुहूर्त है वह चौदह जून को ही है, इसलिए जो व्रत है वह चौदह जून को ही रखा जाएगा। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि पूजा विधि क्या है। इस दिन व्रत जो महिलाएं व्रत रखती हैं वह सुबह उठ के स्नान करती हैं, स्वच्छ कपड़े पहनती हैं, नए कपड़े पहनती हैं, सोलह श्रृंगार करती हैं। उसके बाद वट वृक्ष की पूजा की जाती है। कहीं भी आसपास वट वृक्ष है वहाँ पे जाया जाता है, नहीं है तो उसकी डाल तोड़कर एक गमले में लगाकर आप घर में ही पूजा कर सकते हैं। इसके बाद बरगद के पेड़ के चारों ओर कलावा या कच्चा सूत लपेटा जाता है। एक सौ आठ, ग्यारह, इक्कीस इस तरह से आपके यहाँ जो भी मान्यता है उसके अनुसार कलावा या कच्चा सूत लपेटा जाता है। उस तत्पश्चात जल चढ़ाकर हल्दी कुमकुम लगाकर विधि विधान से पूजा की जाती है, पुष्प अर्पित किए जाते हैं। जो भी मीठा भोग आपके यहाँ बनाया जाता है वो आप वट वृक्ष को चढ़ाएं। जो है मौसमी फल होता है जैसे खरबूजा, ये सारी चीज़ें चढ़ाई जाती हैं। इसके बाद सावित्री और सत्यवान की कथा सुनी जाती है। फिर आरती करके मन में पति की दीर्घायु की प्रार्थना करते हुए आपको पूजा का समापन करना है। जो प्रसाद है वो सबसे पहले पति को खिलाना है, उसके बाद खुद प्रसाद ग्रहण करना होता है। वहीं पूजा के बाद सासू माँ को बायना देने की भी बहुत जगह प्रथा होती है। सौभाग्यवती या पुत्रवती होने का आशीर्वाद प्राप्त किया जाता है। तो ये थी पूजा की विधि। अब मैं आपको बता दूं कि वट पूर्णिमा जो व्रत है उसका महत्व क्या है। मान्यता है कि वट यानी बरगद के पेड़ की आयु हजारों वर्ष तक होती है, इसलिए महिलाएं वट सावित्री व्रत रखकर और बरगद के पेड़ की पूजा करके अपने पति और घर परिवार की खुशहाली को सदा बनाए रखने की कामना करती हैं। वहीं पौराणिक कथा के अनुसार इसी पेड़ के नीचे तपस्या करके सावित्री ने अपने पति सत्यवान के प्राणों की रक्षा की थी। वहीं हिंदू धर्म में माना जाता है कि बरगद के पेड़ पर त्रिदेवों यानी ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों का वास होता है, इसलिए इस धार्मिक दृष्टि से बरगद के पेड़ को बहुत ही खास माना गया है। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। इसी प्रकार के पूजा पाठ से रिलेटेड वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए।